Hello friends, welcome to my new video on smart but unusual words. अब अनयूजुअल वर्ड्स क्यों जब ये स्मार्ट है? इसका रीज़न ये है because we use less in daily life. हम इन वर्ड्स का अपने डेली लाइफ में बहुत कम यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से हम इन्हें अनयूजुअल कहने लगते हैं। And sometimes we are having no interest in learning new words. कभी-कभी हमारा न्यू वर्ड्स को लर्न करने में कोई इंटरेस्ट नहीं होता और इसकी वजह से भी ये स्मार्ट वर्ड्स हमारे लिए अनयूजुअल हो जाते हैं। And the most important thing, we spend little time with good books और मैगजीन्स, यानी कि हम गुड बुक्स और मैगजीन्स के कॉन्टैक्ट में कम होते हैं, अच्छी बुक्स नहीं पढ़ते हैं इंग्लिश में, जिसकी वजह से ये स्मार्ट वर्ड हमारे लिए अनयूजुअल वर्ड्स हो जाते हैं। और आज की इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे ही 10 स्मार्ट वर्ड्स की प्रैक्टिस करवाऊंगी एंड आई होप आप उन्हें इंजॉय भी करेंगे और डेफिनेटली अब आप उन्हें अपने डेली लाइफ में यूज़ भी करेंगे। So come on, let's get going. का पहला स्मार्ट वर्ड है एबीसीडेरियन। पहले इसकी स्पेलिंग जानें और इसे प्रोनाउंस करना सीखें। A B E A B C E C D A day R I A N rian, abecedarian. और एबीसीडेरियन मीन्स होता है बीइंग अरेंज्ड अल्फ़ाबेटिकली, यानी कि आप किसी भी सामान को, स्पेशली बुक्स को, अगर आप अल्फ़ाबेटिकली अरेंज करते हो, फिर वो चाहे वो हिंदी के वर्णमाला में हो या इंग्लिश के अल्फ़ाबेट में रखी हो, उस अरेंज्ड बुक्स को आप बोलोगे एबीसीडेरियन मैनर। एग्जाम्पल देख सकते हो, like books were organised in abecedarian manner in the library. Clear? I hope अब आपको इस स्मार्ट वर्ड का यूज़ करना समझ में आ गया होगा कि कैसे आप इन्हें अपने डेली लाइफ में यूज़ करोगे। तो अब ये बोलने के बजाय कि बुक्स वर ऑर्गेनाइज्ड अल्फ़ाबेटिकली, अब आप यूज़ करना है abecedarian. And now the next word is A D O X O G R A P H Y, adoxography. और एडोक्सोग्राफी मीन्स क्या होता है? Skilled writing on an unimportant subject, यानी कि अनइम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट पर या मैटर पर जो बुक्स लिखे जाते हैं, जो वर्क ऑफ आर्ट्स लिखे जाते हैं, उन्हें हम एडोक्सोग्राफी कहते हैं। एग्जाम्पल आप देख सकते हो, जैसे कि English literature has a massive collection of adoxography by the men of letters, यानी कि इंग्लिश लिटरेचर में बहुत से राइटर्स ने एडोक्सोग्राफी यानी कि अनइम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट या मैटर पर बहुत ही अच्छी अच्छी किताबें लिखी हैं। वो इतने ग्रेट वे में लिखते हैं कि वो लगता है कि वो कितना इम्पोर्टेंट टॉपिक होगा, बट वो बहुत ही ट्रिवियल टॉपिक होता है, यानी उसका कोई मतलब नहीं होता, और उस पर भी बहुत ही स्किलफुल वे में जो लिखा जाता है उसे ही हम बोलते हैं एडेक्सोग्राफी।
And the next smart word is Aeolist. This is one of my favorite words. Aeolist means क्या होता है देखिए, a person who pretends to speak with divine inspiration. आपने ऐसे बहुत से लोगों को देखा होगा जो बहुत बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, दैवीय बातें करते हैं, आध्यात्म की बात करते हैं और वो अपनी बातों से लोगों को इंस्पायर करना चाहते हैं, बट एक्चुअल में वो खुद भी स्पिरिचुअलिज्म का मतलब नहीं समझते हैं। So that person is called aeolist. अगर आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाना चाहूँ तो आप ऐसे समझ सकते हो, like an aeolist can never help you in a real sense to the path of salvation. यानी कि एक एओलिस्ट जो होगा, जो खुद को दिखाने की ये कोशिश करता है कि वो बहुत दैवीय गुणों से भरा हुआ है और उसकी स्पीच से हमें इंस्पिरेशन लेनी चाहिए, वो आपको रियल सेंस में मोक्ष प्राप्ति का द्वार तो नहीं दिखा सकता। सो एओलिस्ट, आप इसे ऐसे देखिएगा, एओलिस्ट, क्लियर है? इसको आप एओलिस्ट नहीं बोलेंगे, आप इसे प्रोनाउंस करेंगे एओलिस्ट। आई होप आप अपने सोसाइटी में अगल-बगल कई एओलिस्ट पर्सन से मिलते होंगे। The next word is agelasta. This is also a very smart word and I love it. आप भी इसको यूज़ आप जरूर करें। पहले जानते हैं कि एजलास्टा मीन्स होता क्या। Now agelasta means a person who never laughs, यानी वो व्यक्ति जो कभी हंसता ही नहीं है, हरदम बिल्कुल मुंह बना के बैठा रहेगा। आप कितनी भी हंसी मजाक की बातें कर दो, उसके चेहरे पर हंसी ही नहीं आएगी। ऐसे बहुत से व्यक्ति होते हैं, पता नहीं वो क्यों नहीं हंसते, उन्हें हंसी आती ही नहीं है। तो ऐसे लोग जो बिल्कुल भी नहीं मुस्कुराते हैं, जिस बात पर आपको खुलकर हंसना चाहिए उस पर भी वो व्यक्ति न हंसे, तो ऐसे व्यक्ति को हम बोलते हैं एजलास्टा। एग्जाम्पल अगर आपको यूज़ करना है तो आप ऐसे यूज़ कर सकते हो, like I can not adjust with an agelasta as I love cracking jokes among friends. यानी मुझे फ्रेंड्स में जोक क्रैक करना पसंद है और ऐसे में अगर कोई एजलास्टा पर्सनालिटी मेरे साथ आ जाए तो मैं उसके साथ एडजस्ट नहीं कर सकता या नहीं कर सकती। फ्रेंड, कौन सा स्मार्ट वर्ड था जो आपको बेहद पसंद आया आज की इस वीडियो में? फिलहाल बिना टाइम वेस्ट किए चलिए सीखते हैं कुछ और नए words. A very beautiful word, it's A G E R A S I A. अब इसे आप एजरेसिया बोलने की भूल नहीं करिएगा। You will pronounce it एजरेजा, एज रेजा, क्लियर है? एज रेजा, आप इसे एजरेजा बुलाएंगे। अब एजरेजा की मीनिंग क्या होती है ये भी देख लो। Agereza means youthful appearance than one actually is, यानी कि यदि कोई व्यक्ति अपनी उम्र से कम दिखता हो, वो ज़्यादा यंग दिखता हो, तो ऐसे व्यक्ति को हम बोलते हैं एजरेजा, उस पर्सन के लिए हम एजरेजा वर्ड का यूज़ करते हैं। अगर एग्जाम्पल देखूँ तो लाइक फॉर मी, ये आ, मेरा अपना खुद का व्यू है, आप किसी को भी बोल सकते हैं। For me Bollywood star Aamir Khan is the good example of azuresha because he looks quite young. वो इतना उसकी एज होने के बावजूद भी वो इतना यूथफुल, इतना एनर्जेटिक है कि मेरे लिए तो एजरेजा का गुड एग्जाम्पल आमिर खान ही है। आपके लिए जो होगा आप उसके लिए यूज़ करना। Now come to the next word and this is C A C H I N N A T I O N. अब आप इसे, क्योंकि यहाँ पर सी एच आई है तो आप इसे कैकिनेशन नहीं बुलाइएगा, आप इसे प्रोनाउंस करोगे कैकिनेशन, कै क ने शन, कैकिनेशन। तो चलो आओ देखते हैं कैकिनेशन मीन्स क्या होता है। Now cachinnation means hysterical और लाउड लाफ्टर, यानी कि जोर जोर से हंसना, या सीधे साधे शब्दों में बोलूँ बिल्कुल पागल होकर के एकदम झूम करके जो हंसते हैं, बिल्कुल एज ए इसेंट्रिक पर्सन, उसे हम कैकिनेशन बोलते हैं। अब कैकिनेशन का एग्जाम्पल आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हो। Nowadays cachinnation is also used as one of the best parts of yoga to relieve you from all types of stresses. यानी कि आपने देखा होगा कि योगा में एक और स्टेप्स यूज़ किए जाते हैं और वो उसमें लोग ऐसे ही बस हंसते रहते हैं, हाँ हाँ हाँ, लाउड लाफ्टर होता है और hysterical laughter. So that loud और हिस्टेरिकल लाफ्टर को ही हम बोलते हैं कैकिनेशन। सो कैकिनेशन भी एक प्रकार से योगा ही है, आपकी हेल्थ के लिए अच्छा भी है, तो आप भी इस स्टेप को ज़रूर यूज़ करा करिए। I hope कि ये वर्ड, अ, आपकी वोकेबुलरी पावर को स्ट्रॉन्ग भी कर रहा होगा और आप मेरी इस वीडियो को एंजॉय भी कर रहे होंगे। तो चलो आओ आगे देखते हैं कुछ और new smart word. The next important word is cagamosis. Cagamosis. अब आइए कैगामोसिस की मीनिंग समझते हैं। और कैगामोसिस मीन्स होता है एन अनहैप्पी मैरिज, यानी कि जो जिसकी मैरिड लाइफ बहुत अच्छी ना हो, वो बहुत अपने मैरिड लाइफ में खुश ना हो, उसके लिए जो हम वर्ड यूज़ करेंगे that would be cagamosis. Example अगर आपको यूज़ करना होगा तो आप ऐसे बोल सकते हो like though she got married in a wealthy family even then she was leading a cagamosis life. यानी कि उसकी वेल्दी फैमिली में शादी होने के बावजूद भी उसकी जो लाइफ थी, मैरिड लाइफ थी, that was quite unhappy. तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो that she was leading a cagamosis life. I hope friends आपको ये स्मार्ट वर्ड अच्छे लग रहे होंगे, और अगर अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ आप इसे लाइक थंब देना नहीं भूलिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलिएगा।
Now this is also a very important and very beautiful word, causes. पहले आप इसे सही प्रोनाउंस करना सीख लें। C A U S U U S E, causes. वो कॉजेज मीन्स क्या होता है ये भी देख लें। A sofa built for two people, यानी सिर्फ जो दो लोगों के लिए जो सोफ़ा होता है उसे हम बोलते हैं कॉजेज। जनरली आप अगर रेस्टोरेंट में आप जाओगे तो आप देखते हो वहाँ पर कॉजेज भी होते हैं और लोग आम भाषा में उसको बोल देते हैं अरे वो टू सीटर सोफ़ा है, वो टू सीटर उसे नहीं बोलते हैं। That is called causes. Clear है? अगर आपको इसको एग्जाम्पल के तौर में डेली लाइफ में यूज़ करना है तो आप ऐसे बोल सकते हो like please don't sit here, this causes is only for couples, यानी कि आप यहाँ मत बैठिए, ये कॉजेज सिर्फ कपल्स के लिए हैं। तो अगर जिनकी इंग्लिश अच्छी होगी वो आपके इस कॉजेज वर्ड से डेफिनेटली बहुत ही इम्प्रेस होंगे और उन्हें भी लगेगा कि आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी है। सो प्लीज़ अब आप इन स्मार्ट वर्ड्स को अपने लाइफ में यूज़ करें और इसके ऊपर जो अनयूजुअल वर्ड होने का जो लोगो लग चुका है प्लीज़ आप इस स्टैम्प को रिमूव करें। And next word is C H A R I E N T I S M, charientism. Charientism, charientism. अब चलो देखते हैं शेरियंटिज्म मीन्स क्या होता है। Charientism means an artfully veiled insult. English literature में इससे अच्छा एग्जाम्पल और क्या मिलेगा। John Dryden, I think he had very beautifully used the art of charientism in his work Macflecknoe. So John Dry-, John Dryden ने अपनी एक वर्क लिखी हुई थी मैकफ्लेकनो, और उसमें उन्होंने बहुत ही, अम, आर्टफुली और वेरी ब्यूटीफुली जो शेरियंटिज्म का यूज़ किया हुआ था, दैट वाज ऑसम। और अगर आपने उस बुक को नहीं पढ़ी है तो आप उस बुक को पढ़ लें। आज का हमारा लास्ट वर्ड है and that is clinomania, C L I N O. आप इसे क्लाइनो नहीं बोलिएगा, you have to pronounce it clinomania. अब चलो देखते हैं क्लिनोमैनिया की मीनिंग क्या होती है। Clinomania means an excessive desire to remain in bed. यानी अगर अभी जब दिन भर मन करे, सुबह उठो फिर लगे चलो बिस्तर पे सो जाओ, फिर थोड़ी देर में खा लो, दोपहर में सो जाओ, फिर शाम में सो जाओ, फिर रात में सो जाओ, फिर उठो फिर सो जाओ। यानी जब दिन भर मन करे सिर्फ सोए रहो, बिस्तर में पड़े रहो, तो ये एक प्रकार से रोग हो जाता है और इस रोग या इस आदत को ही हम बोलते हैं क्लिनोमैनिया। अगर एग्जाम्पल देखो, like my clinomanic, uh, habit gained me fat during this lockdown, यानी कि इस लॉकडाउन में न जाने कितने लोगों ने बहुत फैट गेन कर दिया और that was only because of that clinomania. I hope friends आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो में बस यही टेन वर्ड्स, नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे कुछ और टेन वर्ड्स। तब तक के लिए बाय बाय।